कहानी की शुरुआत में हम चार पुलिस ऑफिसर को देखते हैं जो पेट्रोलिंग के लिए सिटी का राउंड लगाने के लिए अपनी अपनी कार में निकल जाते हैं। इधर ऑफिसर मारिया और स्कॉट एक टीम में होते हैं और ऑफिसर मरीनो और सोपियर एक टीम में होते हैं। मारिया और स्कॉट पेट्रोलिंग के दौरान रोड साइड पर हो रहे दंगे और लड़ाई झगड़े को रोकते हैं और साथ ही स्ट्रीट पर खेल रहे बच्चों के साथ फुटबॉल भी खेलते हैं। जिसके कुछ देर बाद मारिया और स्कॉट दूसरे टीम के ऑफिसर मोरिनियो और सोपियर से भी मिलते हैं, जहां वो आपस में कुछ बातें कर रहे थे। और तभी मोरिनो और सोपियर को 911 की तरफ से एक कॉल आता है जिसमें उन्हें एक गॉड की चोरी होने की खबर मिलती है। और जब कॉल पर उस जगह की लोकेशन बताई जाती है तो मारिया उस जगह का नाम सुनकर थोड़ी शॉक हो जाती है और घबराने लगती है, जहां वो अपने पार्टनर ऑफिसर स्कॉट को भी कहती है कि वहां इन्वेस्टिगेशन के लिए हमें जाना चाहिए। जिस पर स्कॉट मारिया से कहता है कि ये कॉल मोरिनो और सोपियर का आया है तो बेहतर यही होगा कि वहां इन्वेस्टिगेशन के लिए वही जाए। पर मारिया के फेस पर चिंता साफ दिखाई दे रही होती है। जिसके बाद मोरिनो और सोपियर उस लोकेशन पर पहुंच जाते हैं जहां उन्हें गेट पर एक बच्चा मिलता है जो लेडी ऑफिसर मारिया के बारे में पूछने लगता है, जिससे ये तो साफ हो जाता है कि मारिया और इस जगह का आसपास में कोई कनेक्शन है, क्योंकि तभी मारिया इस जगह का नाम सुनकर घबराने लगी थी। जिसके बाद वो बच्चा उन ऑफिसर से बोलता है कि मेरी ग्रैंड मदर ने कॉल की थी, वो घर के अंदर है। इधर वो बच्चा अपनी फिंगर से बिल्डिंग के तरफ पॉइंट करता है और बिल्डिंग के मेन डोर के पास पहुंचकर जैसे ही वो ऑफिसर उस बच्चे के तरफ देखते हैं तो वो वहां नहीं होता। घर के अंदर से अजीब सी चिल्लाने की आवाज आने लगती है, जिससे सुनकर वो दोनों ऑफिसर दरवाजा तोड़कर अंदर चले जाते हैं और अंदर जाते ही वो चारों तरफ अंधेरा देखते हैं, जहां पर मोरिनो जैसे ही सोपियर को देखती है तो वो अपने काबू में नहीं होता क्योंकि वो पोजेस हो चुका था, जिसके आंखों का कलर भी बदल चुका होता है और वो मोरिनो पर हमला करने लगता है। जिसके बाद फिर दूसरी तरफ स्कॉट और मारिया को देखते हैं जो रेस्टोरेंट में थे। इधर उन्हें 911 की तरफ से कॉल आती है कि मोरिनो और सोपियर की बहुत देर से कोई खबर नहीं मिली है, इसीलिए उन्हें जाकर चेक करो कि वहाँ क्या हो रहा है। जिसे सुनकर मारिया स्कॉट को कहती है कि मैंने कहा था कि वो कॉल हमें लेनी चाहिए, क्योंकि मारिया को पहले से शक था कि कुछ गलत होने वाला है। जिसके बाद मारिया और स्कॉट उस लोकेशन पर पहुंच जाते हैं, जहां पहुंचकर मारिया थोड़ा डरने लगती है और वो स्कॉट से कहती है कि इस जगह को वो पहले से जानती है क्योंकि इस घर के साथ उसकी फैमिली हिस्ट्री रही है और यहाँ से आगे वो खुद ही संभाल लेगी। वो कार के डिक्की में रखे अपने बैग से एक नेकलेस निकाल कर पहन लेती है और उस गेट के पास जाती है, जहाँ नमक से जमीन पर एक लाइन बनी हुई होती है, जिसे साफ करके वो घर के अंदर जाने की परमिशन मांगती है और वो गेट अपने आप खुल जाता है।
जहां हम गेट पर एक रेवन बट को देखते हैं जो ज्यादातर उन जगहों पर होते हैं जहां ब्लैक मैजिक या कोई रिचुअल परफॉर्म किया जाता है। जिसके बाद वो दोनों अंदर चले जाते हैं, जहां बिल्डिंग के मेन डोर के पास स्कॉट को वही बच्चा दिखता है जिसके बारे में स्कॉट मारिया से पूछता है कि क्या तुमने इस बच्चे को पहले देखा था, क्या तुम उसे जानती हो? घबराहट में मारिया स्कॉट से कहती है कि हाँ, मैंने इस बच्चे को 20 साल पहले देखा था। जिसे सुनकर स्कॉट भी सोच में पड़ जाता है कि ऐसा कैसे हो सकता है। इसके बाद वो डोर अपने आप खुल जाता है और उनके अंदर जाते ही वो डोर अपने आप बंद हो जाता है। इधर चारों तरफ अंधेरा होता है और सारी विंडोज बंद होती है और घर के बाहर जाने के सभी रास्ते बंद होते हैं। वो दोनों वहाँ उन दोनों ऑफिसर को सर्च करने लगते हैं, जहाँ उन्हें दीवारों में एक बहुत बड़ा होल दिखाई देता है जहाँ से बहुत बुरी स्मेल आ रही होती है। पर जैसे ही उन्हें उस होल से उन दोनों ऑफिसर के चिल्लाने की आवाज आती है तो उसे सुनकर मारिया और स्कॉट उस होल में चले जाते हैं। जहाँ पहुँचने पर दोनों बहुत ज्यादा शौक होते हैं क्योंकि वहाँ का माहौल बहुत ज्यादा डरावना होता है। वहाँ हर जगह कैंडल्स होती है और एक गॉड का कटा हुआ सर एक पोल पर लगा होता है और वहाँ रिचुअल से जुड़े कई सारे सिंबल बने हुए होते हैं। साथ ही उन्हें वहाँ बच्चों की हड्डियाँ भी मिलती है, जिन सब को देखकर स्कॉट की हालत खराब होने लगती है क्योंकि उस जगह को देखकर साफ पता चल रहा होता है कि वहाँ किसी ब्लैक मैजिक को परफॉर्म किया जाता है। मारिया स्कॉट को बताती है कि उसकी फैमिली यहाँ रिचुअल परफॉर्म क्या करती थी और वो भी इन रिचुअल्स में इन्वॉल्व थी और ये जगह हमारे लिए सेफ नहीं है, हमें अभी यहाँ से निकल जाना चाहिए। पर स्कॉट कहता है कि अपने साथी ऑफिसर को लिए बिना यहाँ से नहीं जाएंगे। और तभी अचानक से मोरिनो के चीखने की आवाज आती है और एक तेज हवा के झोंके के साथ वहाँ मौजूद सभी कैंडल बुझ जाती है। वो लोग उस आवाज का पीछा करते हुए एक दूसरे रूम में पहुंच जाते हैं। इधर सब जगह मरे हुए इंसानों की हड्डियां पड़ी होती है और उन हड्डियों के बीच एक लेडी की डेड बॉडी भी होती है। साथ ही एक बड़े से बॉल में खून भरा हुआ होता है जिसमें ऊपर से खून टपक रहा होता है। और जैसे ही वो दोनों ऊपर देखते हैं वो बहुत ज्यादा डर जाते हैं क्योंकि वहाँ ऊपर ऑफिसर मोरिनो की बॉडी उल्टी लटकी हुई होती है जिसका सर कटा हुआ था, जिसमें से खून टपक कर बॉल में जमा हो रहा होता है। तभी वहाँ एक तांत्रिक जैसा दिखने वाला आदमी आ जाता है जो किसी और भाषा में चैंटिंग करने लगता है, जिस पर स्कॉट गन पॉइंट कर देता है। वो तांत्रिक स्कॉट को पोजेस कर लेता है जिससे स्कॉट उसके वश में आ जाता है और मारिया पर ही गन शूट करने लगता है, जिससे बचकर मारिया एक जगह पर छिप जाती है और गन से शूट करके उस तांत्रिक को मार देती है और फिर अपने उसी नेकलेस को निकालकर कुछ मंत्र चैंट करने लगती है, जिससे स्कॉट पोजिशनेस से बाहर आ जाता है जिसके बाद वो दोनों वहां से वापस जाने लगते हैं। तो तभी वहां अचानक से ऑफिसर सुपर आ जाता है जो कि अभी भी पोजेस था। वो स्कॉट पर एक नुकीले धारदार हथियार से हमला करता है, जिसे रोकने के लिए मारिया अपने नेकलेस को पकड़कर फिर से चैंटिंग करने लगती है। पर सुपर का पोजीशन बहुत ज्यादा मजबूत होता है, जिससे उस पर चैंटिंग का कोई भी असर नहीं होता और अंत में कोई चारा ना होने पर मारिया उस पर गन से शूट कर देती है और उससे लड़कर उसी के हथियार से उसे मार देती है। पर तब तक सुपर ने स्कॉट को बहुत ही बुरी तरह से जख्मी कर दिया था, जिससे स्कॉट भी मरने वाला होता है। वो मरने से पहले मारिया से कहता है कि तुम इस जगह के बारे में सब कुछ पहले से जानती थी, और इतना कहकर वो मर जाता है। अब मारिया इस सब से बहुत ज्यादा दुखी होती है क्योंकि उसके सभी साथी मारे गए थे और वो उस ओल्ड लेडी पर बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है क्योंकि सब कुछ उसी की वजह से हुआ है। जिससे मारिया कहती है कि मेरी माँ तुम्हें पहले ही मार चुकी थी ताकि मैं जिंदा बच सकूं, और इतना कहकर वो उस ओल्ड लेडी को गन से शूट करने ही वाली होती है, पर उस ओल्ड लेडी के जादू से वो गन काम नहीं करता। जिसके बाद उस ओल्ड लेडी के चारों तरफ से कई सारे टेंटिकल्स निकलते हैं जो मारिया को जकड़ लेता है। और फिर वो ओल्ड लेडी मारिया से कहती है, अगर तुम यहाँ रुककर हमारे रिलीजन को अपनाती, उसे सीखती तो शायद मेरा मुकाबला कर पाती, पर तुम हमें धोखा देकर यहाँ से भाग गई थी। जिसके बाद वो ओल्ड लेडी एक कटा हुआ सर मारिया के पास करती है और चैंटिंग करते हुए उस कटे हुए सर का खून मारिया को पिलाने लगती है। जिसके बाद हमें मारिया को स्कॉट के डेड बॉडी को उस घर से बाहर निकालते हुए दिखाया जाता है। वहीं वो बच्चा मारिया से पूछता है कि ग्रैंड मदर काम हो गया, जिस पर मारिया उससे कहती है कि हाँ काम हो चुका है। साथ ही उसके आंखों का कलर भी बदल चुका होता है। दरअसल घर से बाहर आने के बाद जिस मारिया को हमने देखा था वो मारिया नहीं बल्कि उसकी बॉडी में वो ओल्ड लेडी होती है जिसने मारिया को खून पिलाया था। अब उसकी सोल मारिया के शरीर में आ चुकी है और जो बच्चा वहाँ होता है वो भी एक घोस्ट होता है, क्योंकि घर में एंट्री करने से पहले मारिया ने स्कॉट से कहा था कि मैंने इस बच्चे को आज से ठीक 20 साल पहले देखा था, पर आज भी वो बच्चा वैसा का वैसा ही था, जो होना इम्पॉसिबल है। इसी के साथ ये स्टोरी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये स्टोरी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताना। वैसे दोस्तों कुछ दिनों पहले ही मैंने एक ऐसे ही मूवी के स्टोरी को एक्सप्लेन किया था, अगर आप लोगों ने उसे नहीं देखा तो वॉच नेक्स्ट पर क्लिक करके उसे जरूर से देख ले। सो वेल गाइस, आज के वीडियो में इतना ही। Thanks to good bye.